सावन का महीना चल रहा है और सावन के महीने में मैं अपनी सासू माँ के लिए चूड़ी लाई थी और वो चूड़ी पहन ली हैं। उसके बाद मैं बिंदी भी लाई थी, बिंदी भी लगाई हैं वो हरे रंग की। और यहाँ पे नेल पॉलिश मैं लगा दी थी उनके पैरों में और हाथों में और दो दो कोट मैं अप्लाई करी थी, यानी कि चा यानी कि दो बार पैरों में, दो बार हाथों में। और इसके बाद आज के वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ आलता लगाते हुए। तो आज का जो वीडियो है वो आलता के ऊपर है। अब मैं अपनी सासू माँ के पैरों में आलता लगाने वाली हूँ आज के वीडियो में। तो चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ऐसी ही और भी वीडियोस को देखने के लिए। तो यहाँ पे मेरी सासू माँ ऐसी बैठी हुई थी, इसके पहले मैं सारा कुछ प्रोसेस करी थी। जैसा कि बताई हूँ सावन में क्या होता है, अगर आप सुहागन हैं तो आप दूसरे सुहागन महिला को आप चूड़ी, बिंदी, हरे रंग की नेल पॉलिश ये सभी आप दे सकते हैं, सुहाग के सामान दे सकते हैं। नहीं भी दे तो कम से कम चूड़ियाँ और बिंदी, नेल पॉलिश तो आप दे ही सकते हैं। तो मेरी सासू माँ यहाँ जब आई थी तो मैं उनको ये सारा चीज़ दी थी, वो पहनी थी, पैरों में लगा दी थी नेल पॉलिश, हाथों में भी। अब मैं उनको पैरों में ना mahawar भी लगा दे रही हूँ, आलता mahawar, ठीक है, जो भी नामों से आप इसको जानते हैं। यहाँ पे मेरे पास राज रानी का आलता है जो कि बंगाल का फ़ेमस आलता है। बहुत अच्छा कलर इसका आता है, पूरा रेड कलर आता है, जैसा कि मैं साड़ी पहनी हूँ। तो यहाँ पे आज मुझे कुछ वैसा कुछ ये नहीं था कि मैं कौन सा आलता डिज़ाइन लगाऊंगी। वैसे तो मैं इनको आलता जो भी लगाती वो हमारा जो कल्चर है ना, हमारे झारखंड का चप्पल वाला डिज़ाइन या फिर एक बड़ी सी गोल बिंदी लगा दी जाती है, वो वाला ही कुछ लगाती, सिंपल सा ही, क्योंकि डिज़ाइन वाला लगाती नहीं। मेरी सासू माँ बीमार है तो उनको ज़्यादातर वैसे तो मैं परेशान नहीं करती यहाँ बैठा करके। और डिज़ाइन वाला लगाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, तो मैं कोई बेसिक सा ही डिज़ाइन लगाने वाली थी। लेकिन आज ना मेरे से एक गलती हो गई जिसकी वजह से ना फिर उसके बाद झारखंड वाला आलता डिज़ाइन लगने के बजाय बनारस वाला आलता डिज़ाइन लग गया है। तो यहाँ पे देखिए, जब मैं उधर से लाइन खींच के ला रही थी, जो छोटी सी उंगली है ना, सबसे स्मॉल जो उंगली है पैर की, वहाँ पे ना मेरा हिल जाता है और लाइन ऊपर चली जाती है, जिसकी वजह से फिर झारखंड आलता डिज़ाइन के बजाय बनारस का आलता डिज़ाइन या यानी कि यूपी का आलता डिज़ाइन लग जाता है। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले जैसे कि बेसिक लाइन खींचने के बाद एड़ियों को भर दी हूँ और उसके बाद यहाँ पे जो नाखून होता है ना, उसके चारों तरफ गोल गोल राउंड करूँगी यहाँ पे। इससे क्या होता है ना कि नाखून जो है ना वो काफ़ी और ज़्यादा इन्हेंस होते हैं, हाईलाइट होते हैं, अच्छे दिखते हैं। अब यहाँ पे इस तरह से लगा रही थी, बस मेरा ना जो डंडा है वो काफ़ी ऊपर चला गया, देखिए लाइन खिंच गया। अब मैं सोचने लगी कि ये तो मतलब गड़बड़ हो गया, ये डिज़ाइन मैं कैसे बनाऊँ।
तो फिर मैं इसी को आगे बढ़ा करके गोल कर दी, फिर उसको आगे बढ़ा करके उधर से गोल कर दी। तो ये उंगलियों के बीच से आलता निकल करके आ रहा है। दो उंगलियों के बीच से जो आलता का लाइन निकला वो मैं दूसरे पैरों की तरफ़ ले गई, ठीक है? यानी कि पैरों के बाईं तरफ़ और दूसरी जो उंगलियाँ हैं दोनों के बीच से लाइन खींची वो दाईं तरफ़ चली गई। यानी कि दो लाइन उधर, दो लाइन इधर और बीच में जो स्पेस बचा है वहाँ पे एक बिंदी दे दी। तो ये थोड़ा इत्तेफाक से हो गया, मैं ये डिज़ाइन लगाने वाली थी नहीं थी, लेकिन ये लग गया। तो अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हो जाता है कि आप आलता लगा रहे हैं, कुछ गलती हो गया, तो आप घबराएँ नहीं, उसी से आप कोई भी डिज़ाइन क्रिएट कर लीजिए, जिससे ना कि आपका आ, मतलब जो डिज़ाइन है वो लग भी जाए और लोगों को पता भी ना चले। ये वाला डिज़ाइन अगर आप ऊपर से देखोगे तो आपको कहीं से भी नहीं लगेगा कि मैंने इस आलता को लगाने वक्त गलतियाँ की थी या आलता जो है वो मेरे से ख़राब हो गया है। तो यहाँ पे देखिए एड़ियों की तरफ़ से मैं फिर अच्छे से लाइन खींच ले रही हूँ। इनका थोड़ा सा पैर जो है ना थोड़ा सा हार्ड था और मैं जल्दी किसी को आलता लगाती नहीं हूँ, आप लोगों को पता है, मैं ज़्यादातर खुद ही लगाती हूँ। ये वाला जो लकड़ी है, लकड़ी में मैं कॉटन लगा के धागा बांधी थी। तो धागा जब बांधी थी ना, ये वाला लकड़ी भी मैं ज़्यादा यूज़ नहीं की हूँ आलता लगाने के लिए, एक दो बार ही शायद यूज़ करी हूँ। उसके बाद गर्मी छुट्टियों में मायके चली गई और उसके बाद अभी आई हूँ तो एक बार बस सावन में जा रही थी, पहला सावन का सोमवार था तब लगाई थी। तो थोड़ा सा मुझे दूसरे को लगाने में थोड़ा कंफर्टेबल नहीं लग रहा था और ये लकड़ी भी मैं मतलब मैं जब घुसा रही थी ना उंगलियों के बीच तो मुझे ये डर लग रहा था दोबारा जब इनके पैरों में लगा रही थी कि कहीं मेरे से गलती से ऊपर ना लाइन खींच जाए, तो बड़े आराम से और धीरे धीरे लगा रही थी। यहाँ पे पैरों के चारों तरफ बेसिक वाला लाइन खींच दी हूँ। उसके बाद जो नाखून है उसके चारों तरफ से गोल सर्कल बना दे रही हूँ। इससे क्या होता है ना, नाखून अच्छे लगते हैं, जैसा कि बताई। छोटी वाली फिंगर से लेकर के उस तरफ मैं लाइन खींची हूँ गोला, फिर इधर से भी लाइन खींची हूँ गोला, हाफ सर्कल। उसके बाद बीच वाले अंगूठे से भी लाइन निकाल करके उधर सटा दी हूँ पैरों की तरफ, ठीक है। तो इस तरह से दो लाइन चली गई हैं, ना मोटी ना पतली, आपको वैसा ही लाइन खींचना है। हाथों से भी इस डिज़ाइन को आप बना सकते हैं, बहुत आसान है। बीच में फिर बिंदी दे दी हूँ। अभी मैं आपको ना पास से दिखाऊंगी कि ये डिज़ाइन कैसा लग रहा है। तो ये देख सकते हैं डिज़ाइन वगैरह कंप्लीट हो गया है इनका। अब मैं आपको अच्छे से दिखाती हूँ कि ये कैसा दिख रहा है। अभी मेरे पैर तो बिल्कुल खाली हैं, तो सेम ऐसा ही आलता मैं भी अपने पैरों में कुछ देर में लगाऊंगी, आ, मतलब आज ही लगा लूँगी, लेकिन वीडियो आपको बाद में मिलेगी। तो ये देखिए आलता कैसा लग रहा है। ये है बनारस का आलता डिज़ाइन और यहाँ पे ऐसा ही आलता बहुत लगाया जाता है। और आप लोग अगर ऐसा आलता देखे हैं तो आलता डिज़ाइन तो आप लोग बताइएगा। वैसे यहाँ पे मैं काफ़ी लोगों को देखी हूँ, ये सभी बेसिक, यानी जो बेसिक बोलते हैं ना, बेसिक आलता डिज़ाइन है। जैसे हमारे झारखंड में फेमस है ना ये चप्पल वाला डिज़ाइन, एक लाइन खींच दीजिए या फिर दो लाइन खींच दीजिए, वो सब बेसिक है।
तो देखिए मेरी सासू माँ ज़्यादा देर बैठी नहीं, जैसे ही आलता कंप्लीट हो गया वो चली गई, क्योंकि उनको ना मतलब सिर दर्द हो रहा था बहुत ज़्यादा, क्योंकि वो मुझे लगता है आधे घंटे बैठ गई थी यहाँ पे नेल पॉलिश छुड़ाने से नेल पॉलिश लगाने तक और चूड़ी पहनना, बिंदी, ये सब करते करते काफ़ी टाइम बीत गया था। तो फिर वो आराम करने के लिए यहाँ पे आ गई कि अब थक गई मैं बैठे बैठे, तो वो आ गई। वो ज़्यादा देर बैठ नहीं सकती हैं या फिर ज़्यादा देर चलती नहीं हैं, वो ज़्यादातर आराम करती हैं। क्योंकि अभी बीमार हैं तो वो आराम कर ली। तो वैसे ही मैं यहाँ पे थोड़ी वीडियो ही बना ली, तो वो लेटी हुई थी, कभी ऐसे कभी वैसे, वैसे ही मैं जब जब मुझे मौका मिल रहा था तो मैं वीडियो थोड़ा थोड़ा कर ले रही थी। तो अगर आप लोगों को मेरा मेहनत समझ में आ रहा होगा कि भाई मैंने कुछ तो मेहनत की है इस वीडियो में, तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा। लाइक करने से मुझे पैसे वगैरह कुछ भी नहीं मिलते हैं, मैं बता दे रही हूँ। मुझे पैसे मिलते हैं आप लोगों की व्यूज़ से। आप लोग जितना मेरी वीडियो को देखते हैं उतना ही मेरा पैसा बनता है। लाइक करने से मुझे पैसे वगैरह नहीं मिलते हैं। अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, जितना ज़्यादा देखते हैं उतना ही ज़्यादा मुझे पैसे मिलते हैं, ठीक है। तो आप लोग अगर मुझे सपोर्ट करेंगे तो शायद मैं भी आगे चल कर के कुछ ना कुछ अपने लिए ज़रूर ख़रीदूँगी। मैंने आप लोगों की ही मदद से अभी तक यूट्यूब से काफ़ी कुछ ख़रीद ली हूँ, काफ़ी कुछ अपने लिए सोना का झुमका ले ली हूँ, कई सारी ड्रेसेस मैंने बनवाए हैं, पलंग ली हूँ, और उसके अलावा मैंने अपने लिए नया मोबाइल लिया है और अपने ही पैसों से मैंने अपना पार्लर भी खोला है। मतलब <laughs> पार्लर जो भी बेच रही थी तो मैं अपने ही पैसों से ख़रीदी हूँ। तो ये सब आपके ही पैसे हैं, मतलब मैं वीडियो बनाती हूँ, आप लोग देखते हैं और फिर उसी पैसों से जो मुझे पैसे मिलते हैं यूट्यूब की तरफ से मैं अपने लिए कुछ कर पाती हूँ। तो देखिए मेहनत मैं बहुत करती हूँ, आप लोग भी थोड़ा वीडियो अच्छे से देख लिया करिए। और कमेंट जो भी होते हैं ना आप लोगों के मैं देखती हूँ। अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है ना, कोई भी चीज़ आप पूछ रहे हो तो उसका जवाब मैं वीडियो में देती हूँ, या फिर बहुत ज़रूरी अगर होता है तो मैं आपको वहाँ पे ही डायरेक्ट रिप्लाई भी कर देती हूँ। गलत वीडियो को मैं बंद कर देती हूँ, डिलीट कर देती हूँ। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हाथ जोड़कर विनती है। Bye bye.